आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
हेलो दोस्तों, आइए देखते हैं एक प्रश्न। बताइए कैसे एक वर्ग जो है एक चतुर्भुज होता है, एक समांतर चतुर्भुज होता है, एक समचतुर्भुज होता है और एक आयत होता है। तो देखिए मैंने यहाँ पर एक वर्ग बनाया है जिसका नाम क्या है, ए बी सी और डी, ठीक है। तो ये एक चतुर्भुज हम इसे इसलिए कहेंगे क्योंकि इसमें देखिए एक पहली भुजा ये हो गई, दूसरी ये हो गई, तीसरी ये हो गई, चौथी ये हो गई। तो इसको हम चतुर्भुज इसलिए कहते हैं क्योंकि वर्ग में कितनी भुजाएँ होती हैं, चार भुजाएँ होती हैं। क्योंकि वर्ग में चार भुजाएँ होती हैं, ठीक है, इसलिए ये क्या है, एक चतुर्भुज है। फिर दूसरा देखते हैं, दूसरे में एक समांतर चतुर्भुज कैसे है। तो देखिए समांतर चतुर्भुज तब होता है जब किसी चतुर्भुज की दो भुजाएँ समांतर हों, और वो भी कौन सी, आमने सामने की। जैसे ये ए बी हो गई और ये सी डी हो गई। तो अगर ये दोनों भुजाएँ एक दूसरे के समांतर हैं आमने सामने की, तो वो समांतर चतुर्भुज होता है। लेकिन ऐसा आमने सामने की भुजा, तो जो ए डी और बी सी होगी, ये बात उसके लिए भी होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए वर्ग में ऐसा होता है कि जो आमने सामने की भुजाएँ हैं वो समांतर होती हैं। तो यहाँ पर ए बी जो है सी डी के समांतर है और बी सी जो है वो ए डी के समांतर है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं चूंकि ए बी जो है वो समांतर हो है किसके, सी डी के, तथा ए डी जो है वो समांतर है बी सी के, इसलिए यह एक समांतर चतुर्भुज है। यह एक समांतर चतुर्भुज भी है, ठीक है। ये दूसरे का उत्तर हो गया। अब देखते हैं तीसरा, समचतुर्भुज। तो समचतुर्भुज, कोई भी चतुर्भुज समचतुर्भुज कब होता है? तो कोई भी चतुर्भुज समचतुर्भुज उस स्थिति में होता है कि जब वो एक तो वो समांतर चतुर्भुज हो। पहली स्थिति तो पहली कंडीशन क्या है, पहली शर्त यह है कि एक तो वो समांतर चतुर्भुज होना चाहिए, यानी उसकी जो चारों भुजाएँ हैं वो एक दूसरे के समांतर होनी चाहिए। और दूसरी शर्त ये होती है कि ये जो भुजाएँ हैं ए बी, मतलब समांतर भुजाएँ आपस में बराबर होनी चाहिए। तो आपको पता ही है कि ए बी जो है वो बराबर तो है ही सी डी के। क्यों? क्योंकि वर्ग है, वर्ग में सारी भुजाएँ आपस में क्या होती हैं, बराबर होती हैं। और ये एक समांतर चतुर्भुज भी है, अभी हमने दूसरी स्थिति में यही सिद्ध करा है। तो इसलिए तीसरे में हम क्या लिखेंगे, चूंकि वर्ग की सभी भुजाएँ, वर्ग की सभी भुजाएँ बराबर होती हैं, सभी भुजाएँ बराबर होती हैं, तथा वर्ग एक समांतर चतुर्भुज भी होता है। वर्ग एक समांतर, तो देखिए दोनों शर्त एक साथ संतुष्ट कर गई। वर्ग एक समांतर चतुर्भुज भी होता है, इसलिए ये क्या होगा, एक समचतुर्भुज भी होगा। इसलिए यह यानी कि वर्ग एक समचतुर्भुज भी है, एक समचतुर्भुज, एक समचतुर्भुज भी है। ठीक है, चलिए अब देखते हैं चौथी जो बात है कि ये एक आयत है। अब आयत तब होता है जब किसी आयत का, आयत में जो शर्त होती है वो ये होती है कि जो उसकी दो संलग्न भुजाएं होती हैं उनके बीच में कोण कितना होना चाहिए, 90 डिग्री का। और आपको पता है कि वर्ग की दो दो भुजाएं होती हैं, संलग्न भुजाएं, उनके बीच में 90 डिग्री का कोण होता है। कोई सी भी दो संलग्न भुजाएं, उन सभी के बीच में कोण कितना होता है, 90 डिग्री का कोण होता है। इसलिए जो वर्ग होता है वो एक आयत भी होता है, क्योंकि वर्ग की संलग्न भुजाओं में, वर्ग की संलग्न भुजाएं क्या होती हैं, परस्पर लंब होती हैं, परस्पर लंब होती हैं, इसलिए वर्ग एक आयत भी है, वर्ग एक आयत भी है। ठीक है, ये हो जाएगा आपका चौथा उत्तर।
Class सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।